बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इन बोतल के ढक्कनों के साथ बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही काम की चीज़ बनाने जा रही हूँ। आज की वीडियो मुझे उम्मीद है आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने लेना है जी गत्ता और एक आपने लेना है बड़ी बॉटल का कैप, ठीक है। आप जैम की बॉटल का भी कैप ले सकते हैं और उसके बाद आपने इस तरीके से उस ढक्कन को गत्ते पे रख के निशान लगा लेना है, ठीक है। तो दो निशान आपने इस तरह से लगाने हैं और उसके बाद आपने इस गत्ते की गोलाई में ही कटिंग कर लेनी है मार्किंग के मुताबिक, ठीक है। अब इस पर हम ग्लू लगा के इन दोनों गत्तों को जोड़ लेंगे इस तरीके से। देखें, अब ये दोनों गत्ते हमने जोड़ लिए हैं। अब आपको चाहिए होगा कपड़ा, ठीक है। कपड़े को आपने आयरन करके सलवटें दूर कर लेनी है। और ये देखें, इस तरह से इस गत्ते को हम रखेंगे और बाहर की तरफ कपड़े पर तकरीबन हमने डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगाना है, ठीक है। ये देखें, इस तरह से आपने पहले गत्ते को रखना है और उसके बाद इंचिस टेप से आपने डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगाना है। मैं फ़िलहाल यहाँ पे दो इंच पे निशान लगा रही हूँ क्योंकि मैं कटिंग भी करूँगी तो कटिंग में फिर मैं ले लूँगी कपड़े को उसी तरीके से, ठीक है। तो अब यहाँ पे मार्किंग कंप्लीट हो गई और हमने ये देखें एक गोल कपड़े का पीस इस तरीके से कट कर लिया, ठीक है। अब बिल्कुल कपड़े के साइड साइड पर हम सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। ये देखें, पूरी गोलाई में हम इसी तरह से सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए, यहाँ पे सिलाई लगने के बाद ये कपड़ा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब इस गत्ते को हम इस तरह से इस कपड़े में रखेंगे और इस तरीके से धागे को हम खींच देंगे। तो ये देखें, कुछ इस तरह से दिखेगा। अब यहाँ पे हम धागे को पक्का कर देंगे। ये देखें, इस तरीके से अब हम धागे को पक्का कर देंगे और धागे की कटिंग कर देंगे। अब हमें चाहिए होगा बोतल का ढक्कन, ठीक है। और आपने सेम ही कपड़ा लेना है। अगर आप कंट्रास्ट में लेना चाहते हैं तो आप कंट्रास्ट में ले सकते हैं। उस कपड़े में आपने बोतल के ढक्कन को इस तरह से रखना है और इस तरह से हम कपड़े को घुमा के बिल्कुल फिक्स कर लेंगे इस ढक्कन के साथ। और उसके बाद इस तरीके से सुई गुजार के अच्छी तरह से धागा लपेट के इस कपड़े को ढक्कन के साथ हम पक्का कर लेंगे। बाकी एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर देंगे। उसके बाद हम इस पर ग्लू लगाएंगे, ठीक है। ये देखें, इस तरह से जितना भी हमारा ढक्कन है उतनी ही ग्लू हम यहाँ पे भी लगाएंगे और इधर भी लगाएंगे। और उसके बाद इस तरह से हम रख के इसे अच्छी तरह से पक्का कर देंगे।
तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ बच्चियों के लिए बहुत ही खूबसूरत सी hairpin, ठीक है। अब आपके पास कोई भी बारीक लेस है, कोई भी आपके पास डोरी है या आपके पास कोई भी रिबन है, तो वो आपने इस तरह से ग्लू के साथ लगा के, ये देखें इस तरह से लगाना है इस ढक्कन के गिर्द, ठीक है। और जहाँ पे ये जोड़ आएगा यहाँ पे हम लगा देंगे दो मोती, ठीक है। आप मोती लगा सकते हैं, एक मोती भी लगा सकते हैं, कोई खूबसूरत सा बटन भी लगा सकते हैं। ये देखें इस तरह से ये ग्लू के साथ ही मैं यहाँ पे दो मोती लगा दूंगी। ये देखिए कितनी खूबसूरत ये पिन बनेगी। अभी यहाँ पे हमारे पास जो पिन्स होती हैं, ठीक है, अक्सर हमारे पास घरों में पड़ी होती हैं, टूट जाती हैं, ऊपर की पिन टूट जाती है तो बाकी का हिस्सा रहता है, ठीक है। उस हिस्से को हम इसके साथ अटैच करेंगे। देखें इस तरह की पिन है, इस पर भी मैं ग्लू लगाऊंगी और इस तरह से इस पर रख के अच्छी तरह से इसे दबाएंगे ताकि ये पक्की हो जाए। तो ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सी hairpin तैयार हो गई है। अब एक और बना के दिखाती हूँ। तो आप चाहें तो आप यहाँ पे अगर नीचे की तरफ आपने प्रिंटेड फैब्रिक इस्तेमाल किया है तो आप ऊपर की तरफ ये जो कैप पे कपड़ा लगाएंगे वो आप प्लेन में कंट्रास्ट में लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इस तरह से हम अगेन ग्लू लगाएंगे, इस तरह से ढक्कन पे भी लगाएंगे और इस तरह से अटैच कर देंगे इस ढक्कन को, अच्छी तरह से पक्का करेंगे। अब इस पर मैं लगाऊंगी, मेरे पास है एक ना चैन टूट गई थी, ठीक है। तो इस तरह की चैन्स वगैरह टूट जाती हैं तो आप फेंका ना करें, उन्हें रख लिया करें। तो ये देखें इस तरह की मेरे पास चैन थी, तो इसे हम इस तरह से ये देखें रखेंगे और ग्लू के साथ अटैच करेंगे और थोड़ी थोड़ी सी चैन ना मैं बाहर की तरफ लटकाऊंगी तो ये एक और बहुत ही खूबसूरत पोनी बन जाएगी। एक मैंने पिन रेडी की है इस तरह से, ये देखें इस तरह से ये मैं लगा रही हूँ इस चैन को, ये मोतियों वाली चैन है, तो देखिए, और इसके साथ मैं लगाऊंगी पोनी। तो ये बहुत ही खूबसूरत सी आपकी पोनी बन जाएगी घर पे ही और कितना आसान तरीका है। आप भी इसी तरह से अपनी बच्चियों के लिए बहुत ही खूबसूरत सी पिन्स पोनियाँ घर पर ही बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो यहाँ पे देखें दो मैंने यहाँ पे इस तरह से एक पिन और एक पोनी रेडी की है। अभी इसके नीचे मुझे पोनी लगानी है। ये देखें इस तरह की पोनियाँ हमारे पास होती हैं, इसे भी हम ग्लू के साथ अटैच कर लेंगे। यहाँ पे देखें बिल्कुल दरमियान में मैं ग्लू लगाती हूँ और इसके साथ मैं पोनी लगा दूँगी। तो देखिए कितनी मज़ेदार आज की वीडियो थी। उम्मीद है आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सी पिन और पोनी बनके तैयार हो गई है। इसी तरीके से आप हेयर बैंड भी बना सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। मज़ीद इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए। अल्लाह हाफिज़।